पाक में हिंदूओं को तुहपा सिंध में नहीं होगा जबरन धर्म परिवर्तन धर्म परिवर्तन हुआ अपराद हो सकता है आजीवन कारावास्थ पाकस्तान के सिंध में जबरन धर्म परिवर्तन एक बड़ा मुद्दा रहा है सिंध में होने वाले जबरन धर्म परिवर्तन के खिलाफ लंबे वक्त से सब्त कानून की मांग की जा रही थी जिसे गुरुवार को पारित कर दिया गया पारत कानून के मताबिक सिंध प्रांथ में अब जबरन धर्म परिवर्थन करना अपराग होगा और इसके लिए आज इवन कारवास तक की सजा हो सकती है इस कानून के बाद जो लोग धर्म परिवर्तन करना चाहते हैं उनके लिए किस दिन का वेटिंग समय दिया जाएगा कानून में 18 साल के कम उम्र के लोगों के लिए धर्म परिवर्तन बैन होगा इस कानून में जवरन धर्म परिवर्तन कराने वालों के लिए नियुनतम पांच साल की सजा और अधिकतम आजीवन कारवास की सजा का प्रावधान है इस कानून के पारित होने के बाद संधप्रांथ में रहने वाले हिंदू समुदाय में एक खुशी का माहौल है हिंदू समुदाय का कहना है कि इस कानून के बाद अब उन्हें सुरक्षा का एहसास हो रहा है